हेलो एवरीवन तो सबकी दिवाली कैसी रही? I hope अच्छी रही होगी। तो सिलेबस करते हैं हम। कहाँ थे हम? MOSFET कर रहे थे। MOSFET में टू टाइप्स देखे थे ई MOSFET और डी MOSFET ठीक है? एनहांसमेंट और डिप्लेशन मोड ओके तो ये संवर्धी विधा और अवक्षय विधा। इसकी जो हमने प्रोसेस वो देख ली थी, किस प्रकार हम इसको बनाते हैं, इसकी स्ट्रक्चर वगैरह, ठीक है? अब इसकी जो ई MOSFET और जो डी MOSFET होते हैं, जो किस प्रकार वर्किंग करते हैं, ये सब हमें देखते हैं, ठीक है? तो फ़र्स्ट करते हैं हम ई MOSFET इसमें क्या होता है ई MOSFET जो हमारा सबस्ट्रेट होता है इसको बनाते कैसे वो पता है? ये हमारा पी चैनल MOSFET है, ठीक है? तो पी चैनल के लिए सॉरी एन चैनल सॉरी भाई सॉरी एन चैनल MOSFET है। एन चैनल के लिए दो सोर्स और ड्रेन पर एन प्लस एन प्लस रखते हैं और सबस्ट्रेट के रूप में पी रखते हैं, ठीक है? एस आई ओ टू की परत रखते हैं और जो गेट के रूप में इसकी परत पर पॉजिटिव साइन रखते हैं, ठीक है? तो ई MOSFET में भी क्या प्रोसेस होगी? जो हमारी संवर्धी विधा है, इसमें इसकी अगर अगर प्रोसेस देखें तो इसमें जो हमारा पी सबस्ट्रेट होता है उसको ग्राउंड कर दिया जाता है, ठीक है? और गेट को पॉजिटिव धनात्मक वोल्टता दी जाती है, पॉजिटिव वोल्टेज दी जाती है, ठीक है? तो इसको हम कैपेसिटर जो एक्शन होता है उसके द्वारा इसके ऊपरी पृष्ठ पर पॉजिटिव के कारण यहाँ पर नेगेटिव जो साइन है वो प्रेरित हो जाता है, ठीक है? तो जो हमारा पी सबस्ट्रेट होता है इसमें ये नेगेटिव मतलब जो इसके एंटी जो हम धनात्मक दे रहे हैं इसके एंटी एक या फिर बोल सकते हैं इन्वर्जन लेयर बनाते हैं। तो ये मानते हैं जैसे जैसे हम धनात्मक में वृद्धि करते हैं उतनी ही ऋणात्मक जो साइन होता है यहाँ पर उसमें वृद्धि होती है, ठीक है? तो इसका जो साइन होता है वो किस प्रकार होता है, इसको इस प्रकार रखते हैं। हमारा यहाँ हमारा गेट जी होता है, ठीक है, और ये ड्रेन होता है इधर, और नीचे की तरफ हमारा सोर्स होता है, यहाँ सबस्ट्रेट होता है, ये बीच का, ठीक है, सबस्ट्रेट होता है। ये हमारा एन चैनल EMOSFET, ठीक है, इसी प्रकार अगर पी चैनल को बनाएं तो बस जो सबस्ट्रेट होती है उसके साइन में चेंज होगा, ये इधर है और ये इधर हो जाएगा, जो हमारा पी चैनल होगा। पी चैनल में पूरी जो इंसिडेंट होती है वो उल्टी होती है इसके द्वारा। ये हमारा ड्रेन होता है डी, ये हमारा सोर्स होता है और यहाँ सबस्ट्रेट होता है, इसमें साइन इधर की साइड आएगा करंट का, ठीक है। तो क्या देख रहे थे हमें कि पी को ग्राउंड रखा जाता है, जो हमारा पी सबस्ट्रेट होता है उसको ग्राउंड किया जाता है, ठीक है। तो जैसे जैसे गेट को हम धनात्मक वोल्ट देंगे इसमें ऋणात्मक में उतनी ही वृद्धि होगी। तो ऋणात्मक जो लेयर होगी, इन्वर्जन जो लेयर बोलते हैं उसको, उसमें वृद्धि होगी। तो बैटरी के जो ऋणात्मक टर्मिनल, टर्मिनल होता है, जब इसका हम सर्किट बनाते हैं, जो इसका नेगेटिव टर्मिनल होता है वो सोर्स से जोड़ते हैं, ठीक है। तो सोर्स से जोड़ेंगे और जो पॉजिटिव टर्मिनल होता है उसको ड्रेन से जोड़ते हैं, ठीक है। इस प्रकार जोड़ेंगे बैटरी को, इसका पॉजिटिव टर्मिनल उससे और जो नेगेटिव टर्मिनल है उसको सोर्स से जोड़ेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार हम गेट में जो पॉजिटिव साइन में जितनी वृद्धि करेंगे उतनी ही जो पॉजिटिव जो वोल्टता है उसमें वृद्धि होगी, ठीक है। उसके कारण करंट में भी वृद्धि होगी, ओके। तो ये थी इसकी प्रोसेस। इसके सिंबल, एन चैनल का सिंबल है, ये पी चैनल का सिंबल है, ठीक है, बिल्कुल क्लियर है। बी चैनल E-MOSFET। इसी प्रकार हम अगर डी MOSFET देखें, इसमें क्या होती है, अवक्षय विधा। ये कब मिलती है हमें, जो डी MOSFET में जैसे जैसे, हाँ यहाँ एक silicon S I O two silicon oxide की परत होती है, तो, तो एस और डी होता है जो हमारा सोर्स, सोर्स और ड्रेन होता है, इनके मध्य समान अशुद्धि मिला दी जाती है। समान अशुद्धि मतलब ये जो प्रोसेस थी इसके अलावा समान अशुद्धि हम इसमें मिला रहे हैं, ठीक है, विसरित कर रहे हैं। तो इस कारण जो MOSFET में जो विधा मिलेगी, जो मोड मिलेगा, उसी को हम बोलते हैं डी MOSFET, ठीक है, अवक्षय विधा। क्योंकि फर्स्ट प्रोसेस में क्या थी, सिलिकॉन ऑक्साइड की परत चढ़ा दी गई थी, पॉजिटिव इसको दिया गया था। उसके बाद में ये प्रोसेस की जाती है कि इसको इसमें और अशुद्धि विसरित कर दी जाती है, तो ये अवक्षय विधा मोड में आ जाता है, मतलब अवक्षय विधा बन जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार ये सोर्स और डी के मध्य एक चैनल बन जाता है। तो इसके सिग्नल भी हम देख लेते हैं, सिंबल कैसे यूज करते हैं, ठीक है। इसमें जो, ध्यान रखना सिलिकॉन ऑक्साइड की परत होती है, इसमें जो पॉजिटिव साइन है इसके नीचे की साइड आ जाएगा, इसी को बोलते हैं डी MOSFET, ठीक है। अब डी MOSFET के जो सिग्नल है वो भी हम देख लेते हैं, सिंबल कैसे यूज करते हैं। वो ये हमारा गेट होता है, ठीक है, ये ड्रेन होता है, नीचे ये हमारा सोर्स होता है। यहाँ जो यूज की जाती है ये, क्योंकि इसमें जो अशुद्धि मिलाई जाती है उसके कारण जो इनके मध्य ड्रेन और सोर्स के मध्य इसी टाइप की अशुद्धि मिलाई जाती है। और सिंबल वही, सिग्न जो डायरेक्शन वही, ये सब स्ट्रेट हो गया जो हम मिलाते हैं इसमें। तो ध्यान रखना, बाद में जो अशुद्धि विसरित की जाती है इसके और इसके जो चैनल में डिफरेंस यही है, ये अशुद्धि विसरित करने के कारण। और इसी प्रकार ये हमारा ये एन चैनल डी MOSFET, ठीक है, और इधर बनाएंगे पी चैनल डी MOSFET। इसमें क्या होगा, ये हमारा गेट होगा, ठीक है, और जो यहाँ ड्रेन होगा या सोर्स होगा, इनके मध्य सबस्ट्रेट लगा होगा। इसकी जो डायरेक्शन होगी वो इस डायरेक्शन में होगी, ये अंतर, ठीक है। तो इस प्रकार ये डी MOSFET और E-MOSFET हमारा। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आए तो पहले इसकी प्रोसेस के बारे में ये कैसे बनते हैं, ठीक है, फिर जो इसके टाइप है एन चैनल और पी चैनल, ठीक है, P channel MOSFET, N channel MOSFET. फिर उसके बाद हम देखेंगे इसकी पूरी प्रोसेस समझानी है पी चैनल की और एन चैनल की। उसके बाद हम E-MOSFET और डी MOSFET इसके सिंबल के बारे में और इनके अलग अलग से इस तरीके वाली प्रोसेस हमें समझानी है, ठीक है। तो कर सकते हो इजीली एग्जाम में क्वेश्चन आए तो, बस इतना ही काफी है, अगर इतना कर दोगे काफी है। या फिर डायरेक्ट भी E-MOSFET और डी MOSFET पे क्वेश्चन आ सकता है, ओके। तो ये हमारा JFET और MOSFET खत्म है, ठीक है। यहीं तक करेंगे हम, कल करते हैं हम नेक्स्ट इसी का चैप्टर जो सेकंड चैप्टर है वो करेंगे। Okay, bye bye.